पहले तुभे आपको अलविदा बहुत बहुत मुबारक हो जुम्मा मुबारक हो रम्दान का अखरी जुमा मतलब और दुआ में मुझे याद अखना ठीके जी और चलो वीडियो को लाइक नियुकरते यार आप लोग लाइक करते करो ना मॉडिवेशन के लिए बस एक बटन ही तो दबाना है दिवा दिया करो क्या जा रहा है आपका चलो आके करते हैं वीडियो असलाम लेकूम तो जी वेलकम बैक टू माई चैनल हजी लाइव स्टैल वेशीप्स तो जी आज है तेई सवह रोजा और पूरा दिन का दिखाऊंगी मैं रमजानों में क्या क्या लेती हूं तो जी देखो सुबह साड़े तीन बजे में उठी ती और उठते ही मैं अपने थोड़े से नेट्स ले रही हूं जैसे कि इंजीर है और साथ में मुनक्का में बीज निगालके ही लूँगी और आप चैनले मुनक्का को दूद में भ भी बनाना लेती हूं और जादर बनाना लेती हूं या फिर नर्स आपका घर में जो भी फ्यूट्स अवेलिबलों अपल वगेरा वह भी ले सकते हो ठीके बट लें ज़रूर उसके बाद मैंने खाली वांब वोचर ही लिया था एक ग्लास आप जीरा वाटर एजमाइन अब्राइम होता है तो मैंने एक रोटी बना ती साथ में हैं दो अंडो का ओमलेच और मिल्क टी जिसमें मैं ब्राउन शुगर एज करती हूं मैं कभी सालन भी खाते हूं जैसे कुछ भी हुआ मटन का सालन शोर्बे वाला वो भी ले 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 दिए पे जी आई ये केक लाइ कुरान पढ़ेंगे फिर उसके बाद क्या करना है उसके बाद बस सो जाना है और फिर मिलते हैं आप से कल तो कौन सा रोजा बाई बाई अला हाफीज असलाम लेकूम तो जी आज है बाईसफा रोजा और आपको बहुत बहुत मुबारक हो और हाँ यार क्या किते ने कॉमेंट आया था कज मैं भूल गई वीडियो में बोल देती हूं और दिखाना भूल गई के मुझे सूट दिखाना था जो मेरे को बच्चों ने गिफ्ट करा तो में थे ख्लोच अब भी लिखा जेती हूं तो वो यह वाला सूठ है आभी में खॉल कर लिखाती हूं यह ब्लू और वाइट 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 नी क्रीम कलर है और पारे को बारे पार जो एक खास्ते मॉमबाइल पड़ा रदा यह जो ने लॉंग जो फ्रोग होती है ना पर बिल्कुल सिंबाल है इस तो ही करका में कैसे दिखाऊं और यह दुपट्टा है इसका इस पे भी लेस लगा हुआ है और इसका ना पैंट फ्लाज हो थे जो पैंट कर्ट होता है ना वो वाला है लूस वाला नहीं है तो यह मेरे बच्चों ने मुझे गिफ्ट कराए त प्रण पाइट वाले दिनीसे में पहने ठीक है इसका जो वह फोटो वा मैं इसके पर भी दिखा दूंगे आपको फिर प्रण चल लेया क्योंकि इसे तो पता जिन चल सक्का और केमरे स्टैंड भी नहीं है कि मैं रखकर आपको सूट दिखा दूं सरी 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 बाकि थैं वेट देखो मैं राता है सेवंटी थ्री पॉाइंट वन जीरो यहां सो हैपी और देखो पोने चे बजे की टाइम अपना वेट चेक करती हूं रही टाइम सही है रमजानों में उसके बाद इफतार टाइम का दिखा देती हूं यह फ्रूट चार्ट बनाई है इसमें से केल पहले कर ठीक है पहले एक से तो खजूर का उसके बाद दो से तीन गूर्ट पानी पीना चाहिए और फिर उसके बाद जो भी आपके घर में हैल्दी बना हुआ हो जो भी आपने तैयारी कर रखी हो इफतार के लिए और वह खाएं ठीक है अबस में यह गहना चाहूंगी के खाएं चाहिए नमाज पढ़ने के बाद जो आपका सैंडविच अगर फूट चाट खाली ठीक है रोफजा पी लिया या कोई शेक तो ठीक है उसके बाद अगर सैंडविच भी है तो वो डिनर पे अपना एट कर लें या फिर नमाज के बाद ही खाएं अगर आपकी मेरे सहरी में और एफ्तार के बाद में हमेशाए चाय लेती हूं और में भाव सुगर फिर्या या या फिर बाउंच निकल गई हूँ आनन के घर जाने के लिए और मतब्र और तीनर में बने कड़ी चावल खाय थे वो वीडियो स्क्रिप हो गयी है मैं चाज़ गई जी बन निमारन अब ने माली की साइड बेखने के लिए और अभी हम लेकर आए और चोड़ लिया बगेर नापका यही मसला एका है बागे चलो पूरा दिन का जो मैं थापके साथ में शेयर कर दिया और हमें नन्ज के गई दिना मांपसी मिने कप चाय ली थी उसके लावा कुछ नहें लिया मैं बताना भी जरूरी आपको और जी चलो और दूसरी बादी है नेत कुरी नियूरे रमदान हमां फेस पा गई है लोटी की बहुत अच्छी होएं तो मैं सेरी कराएं में तक लाव फीस बाबाएं नेक्स्टे हो गया है रात का सेरी का दिखा रही हूं तो उटते ही मैंने जीरा वाटर लिया था सारे तीन बजे के टाइम में जाद अली मॉनिट्रिंग जो होती है वह हमेशा चेंज कर गर यह बनाती हूं कोषिशक्रती हूं कम से कम और स्क्राइब में चिला इंज चिला चीव बनाती हूं पैन पर और उसको बाः क्ड़े को तरीक की तैयार करते हूं बाकि जो घर में सब पकॉरियों वाली HAREँ कहाते है कड़ी और पोने चाःबजु कर रहे कर रही हो इसी तरीके से आप खाएंगे और अली मॉनिटरिंग के बाद कोई नट्स ले या फ्रूट ले वो जादा इफ अच्छा रेगा अल्यावलेकूम तवजी एटेस वरोज आपको बहुत बहुत मुबारक हो और देखो जादा वीडियो को शूट नी कर पाई और कल कर विलोग जो होगा इसी विडियो में इट कर दूगी और कोशच चिछ करती हूं मैं पूरा अच्छा से विलोग बनाऊ लेकिन हो नहीं बात अच्छा जी में मारकीट आई थी बच्चों की थोड़ी बहुत शॉपिंग करने के लिए लेकिन जाती हूं बच्चों की करने के लिए मुझे लड़कियों के जादा पसनाने लगते कपड़े तो इस तरीके से अली अब्दुरिमान जयान सब के कपड़े ले ले थे और सा के यहि और वात बस घर आगए ते मैंना आईशा की कुटी आई में मार्केट में भूल कर आगए और में गई मारकिट दुबारा से लेना लिए एस एर आपी दिनर मैं चिकन नालू बनाया था में ब्लकूल भी रोगन नहीं लिया और अच्छी श्टाइल में मैं बुना चोटा सा मुलना सा आलू और एक रोटी ये रहा आज का डिनर जो के मैंने साड़े नो बज़े तक कर लिया था ठीके इस तरीके से आप भी कर सकते हो वेट लूस बहुत असानी सहोगा चले जी नेक्स दे होगे फी 24 सेरी और सुबा उठके में खाली वही साड़े तीन बज़ कर ले रही है तो वन मन तक कंट्यून रखे इसके भी रिजर्ट्स अच्छी मिलते हैं बाकी जीर वोटर ज्वाइन वोटर लेमन हनी वोटर ये सब चेंज करकर के ही ले ठीक है और खाली वोटर में लेती हूं याद नहीं रहा मैंने ऐसी पीलिये स्टो से इसको पीना चाह हुआ है पीजी देखो जी हम लोग जा रहे हैं हुआ आज आज ऑपरेशन रही हुआ याँ से नेशनल हाच स्टेटिक भी रह बादा में बद्धा बद्धा तो नहीं करनी मुझे यहाँ पर जब उनका अपरेशन सकसेस्फल हुआ तो मैं बहार आई तो तो बस आदा हम नि से पांच-दस मिनट के टाइम हम लोग पोचे तो यहां चीज एक तिक दिखा हूं देखो यह आगे जो जारी दिरा निका बेग भी मेरी तरह ता सेम ते सेम मैंने वीडियो शुट कर ली जैसे घर पर पहुंची मैंने बस कर भूजा रखा हुआ था वही कट कर लिया था बच प्राइब रास्ते में ना हमारा रोजा कुझ जाए इसके बाद भरा थकी हुई थी तो गर में कुछ भी नी बनाया था तो मेरे आ फैसल ने क्या गळाए चिकन की परियानी बाहर से ही मंग वाली ती देगी स्टैनर वरी तो देखी होटी न वो और बस उपर-उपर से ही कह असलाम अलेकूम तजी जुम्मा रमजान काखी मुबारक हो यानि अलवीदा आपको बहुत मुबारक हो और देखो थोड़ा बीजी चल लहीं थी असल में अनन्दोय का उपरेशन हुआ है कल बाइबास सर्जरी हुई है तो हम लोग कर भी वहीं थे और फिर रोज़े से पा क्या में करती फिर युकि रात में बियानी खाई थी न तो बजार से आई थी वह भी बियानी भी देख की और में ने कुछ बनाया नी था अगदम में सारे शाला जाए उठी और में फिर सिफ चाए पी और फिर में नमाज कुरान पड़के सो गई तो यह है बाकी आज आज आपको बहुत बहुत मुबारक और दुआओं में याद रखना और जमें नंदों ही उनके लिए अच्छे सेहत के साथ ठीक हो जाए अल्ला में उनको तंदर उसकी दे पहले जैसे वह हो जाए युकरी सर्जरी थी न बहुत बड़ी सर्जरी थी और डॉक्टर्स ने कुछ पता नहीं क्या-क्या बहुत रखा था क्योंकि सारी न ऐसे व्लॉक्ति मुझी चलो कोई नहीं बस यह कहूंगे कि आगर आपको कुछ बिमारी आती आपकी बोजी में कॉलिस्ट्रोल सबसे जादा तो उसका पहले ही ध्यान लख लें ठीक है आगे बिमारी बढ़ती रहती तो बहुत बड़ी बिमारी बन जाती चलो चोटी सी तकलीफ हो आगे चल के बड़ी हो जाती है चलो जी आभी बस आज कर में क्या ही पूरा दिन का में दिखाऊंगी तो बस में यह आउट्रों ही करना आई थी कि आज फ्राइडे हल भी ता है इंशाला करका विलोग में डा आपे नहीं चलो का मिलते हैं तेले लिये बहुत आपेज बबाबाचा के थे आजब देंके थे वोचिंग वाचिंग है हल्दी हुआ हल्दी रहो और हल्दी जीओ अपने साथ अब में फैमिली का भी खायर लोग को बाबाई